Hi I am Rahul और welcome on my channel. जैसा कि हम लोग लूसेंट बुक को सुन रहे हैं ऑडियो फॉर्म में, जिसमें हम लोग हिस्ट्री के सारे पोर्शन को देखे हैं और इससे पहले हम लोगों ने जियोग्राफी, Indian Geography का एक क्लास देखा था, यानी कि सुना था। आज मैं सेकंड उसी में कंटिन्यू करूँगा Indian Geography में, और वो पहला टॉपिक है भारत की नदियाँ। ठीक है, तो शुरू करते हैं। भारत की नदियों में पहला नदी देखते हैं सिंधु नदी। आ, ये उद्गम, फिर इसमें संगम, फिर ये लंबाई और इसमें विशेषता क्या है, ये सब देखा जाएगा। तो सिंधु तो शुरू करते हैं। सिंधु नदी तिब्बत, उद्गम इसका तिब्बत में मानसरोवर झील के पास शानो खबाव हिमनद से निकलती है और इसका संगम होता है अरब सागर में। इसकी लंबाई है 2880 यानी 2880 किलोमीटर और भारत में है 1114 किलोमीटर। इसकी सहायक नदियाँ हैं झांस्कर, श्योक, गिलगित, हुंजा, नुब्रा, सीगर, गेसिंग, द्रास, सतलज, चिनाब, रावी, ब्यास तथा झेलम। दूसरी नदी पे हम लोग चलते हैं झेलम। इसका उद्गम होता है वेरीनाग कश्मीर के समीप शेषनाग झील से। इसका संगम होता है चिनाब नदी में। इसकी लंबाई है 724 किलोमीटर, भारत में 400 किलोमीटर है। और इसकी विशेषता है श्रीनगर में शिकारा या बजरे चलाए जाते हैं। शिकारा मतलब वहाँ का जो नाव है ट्रेडिशनल, ठीक है, आपने देखा होगा जो। फिर आगे चलते हैं रावी नदी को देखते हैं। ये कांगड़ा जिला हिमाचल प्रदेश रोहतांग दर्रे के पास ने निकलती है और इसका संगम होता है चिनाब नदी में। इसकी लंबाई है 725 किलोमीटर और इसकी विशेषता ये है माधोपुर के पास मैदान में प्रवेश करती है। चेनाब नदी, चेनाब नदी का उद्गम चंद्र तथा भागा इसके उद्गम स्थान है जो लाहौल के बाड़ा लाचा दर्रे के दोनों ओर स्थित है और इसका संगम होता है सिंधु नदी में। इसकी लंबाई है 1180 किलोमीटर भारत में, जो कि पूरा भारत में है और मतलब भारत में 1180 किलोमीटर है। और विशेषता यह सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। यह पीर पंजाल में गहरा गार्ज बनाती है। यो अखनूर के निकट मैदान में प्रवेश करती है। कुल्लू घाटी में, सॉरी, आगे देखते हैं ब्यास नदी। ब्यास नदी उद्गम होता है हिमाचल प्रदेश में रोहतांग दर्रे के समीप ब्यास कुंड से 4330 मीटर की ऊंचाई पर और ये संगम होता है इसका हरिके कपूरथला के पास सतलज नदी में। इसकी लंबाई है 470 किलोमीटर। विशेषता इसकी कुल्लू घाटी से बहती हुई धौलाधर पर्वत को पार कर पंजाब के मैदान में पहुंचती है। अगला देखते हैं सतलज नदी। इसका उद्गम है तिब्बत में मानसरोवर झील के समीप स्थित राकसताल से। ऊंचाई समुद्र तल से लगभग 4555 मीटर।
और इसका संगम होता है उच्च शरीफ यानी पाकिस्तान में ये से लगभग सत्रह किलोमीटर उत्तर चेनाब नदी में मिलती है। लग, लंबाई है इसकी पंद्रह सौ किलोमीटर, भारत में एक हज़ार पचास किलोमीटर है। विशेषता शिवालिक पर्वत श्रृंखला को काटती हुई पंजाब में प्रवेश करती है। गंगा नदी, गंगा उद्गम होता है गंगोत्री के पास गोमुख हिमानी, समुद्र तल से लगभग उनतालीस सौ मीटर से भी अधिक ऊंचाई पर। इसकी मुहाना यानी संगम कहाँ है? बंगाल की खाड़ी। इसकी लंबाई 2525 किलोमीटर भारत में। विशेषता गंगा भागीरथी एवं अलकनंदा नदियों का सम्मिलित नाम है। ठीक है, जब दो नदियाँ भागीरथी अलकनंदा मिलती हैं तो गंगा कहलाती है। आगे बढ़ते हैं, यमुना नदी को देखते हैं। यमुना नदी उद्गम बंदरपूंछ के पश्चिमी ढाल पर स्थित यमुनोत्री हिमानी, ऊंचाई समुद्र तल से लगभग तिरसठ सौ सोलह मीटर, यानी कि ये गंगा से काफ़ी ऊपर है इसका उद्गम। ठीक है, ध्यान रखना। संगम इसका प्रयाग इलाहाबाद में गंगा नदी में मिलती है। इसकी लंबाई है तेरह सौ पचहत्तर किलोमीटर। इसकी सहायक नदियाँ हैं चंबल, बेतवा तथा केन। ये तीन, ये तीनों ही नदियाँ दक्षिण से यमुना में मिलती हैं। चंबल, चंबल का उद्गम होता है मध्य प्रदेश में मऊ के समीप स्थित जाना पाव पहाड़ी सिंगार चौरी चोटी, ऊंचाई लगभग आठ सौ तिरालीस मीटर। मुहाना इस संगम इसका होता है इटावा उत्तर प्रदेश से लगभग अड़तीस किलोमीटर दूर यमुना नदी में। लंबाई इसकी नौ सौ पंचानवे किलोमीटर है। देश के सबसे गहरे खड्डों का निर्माण करती है। इसकी सहायक नदियाँ हैं काली, सिंध, पार्वती, सिप्ता, बनास, कुरल, वामनी व मेज। रामगंगा नदी इसका उद्गम होता है नैनीताल के समीप मुख्य हिमालय श्रेणी का दक्षिणी भाग। इसका संगम होता है कन्नौज के निकट गंगा नदी। लंबाई है छः सौ छियानवे किलोमीटर। खोन इसकी प्रमुख सहायक नदी है। शारदा यानी काली गंगा, इसका उद्गम होता है कुमायूं हिमालय या कुमायूं हिमालय का मिलान हिमनद से। इसका संगम होता है बहराम घाट के समीप घाघरा में मिलती है। इसकी लंबाई है 602 किलोमीटर। इसकी सहायक नदियाँ हैं सरमा, लिसार, सरयू या पूर्वी रामगंगा। नेक्स्ट चलते हैं घाघरा या करनाली या कौराल कौरियाला, इसको इतना नाम है, कौरियाला, करनाली या घाघरा। इसका उद्गम होता है नेपाल में तकलाकोट से सैंतीस किलोमीटर उत्तर पश्चिम में मापसातुंग हिम हिमानी से। और इसका संगम होता है सारण तथा बलिया जिले की सीमा पर गंगा नदी। इसकी लंबाई है एक हज़ार अस्सी किलोमीटर। विशेषता क्या है इसकी? शिवालिक को पार करते समय शीश पानी नामक 1080 मीटर गहरे गड्ढ का निर्माण करती है, खड्ड का निर्माण करती है। काली नदी, चौकियाँ तथा छोटी गंगा इसकी सहायक नदियाँ। गंडक नेपाल में शालिग्राम व मैदानी भाग में नारायणी कहलाती है और ये इसका उद्गम होता है नेपाल में, इसका संगम होता है पटना के समीप गंगा नदी में। इसकी भारत में लंबाई है 425 किलोमीटर और विशेषता क्या है, सहायक नदियाँ काली गंडक तथा त्रिशूली गंगा हैं। सहायक नदियाँ काली गंडक तथा त्रिशूली हैं। इसमें मिलने वाली गोल गोल पत्थरों को शालिग्राम कहा जाता है। कोसी गोसाई थान चोटी के उत्तर से निकलती है और इसका संगम होता है कारागोला के दक्षिण पश्चिम में गंगा नदी। लंबाई इसकी 730 किलोमीटर है। विशेषता इसकी मुख्य धारा अरुण नदी तिब्बत में पंगचू है। सहायक नदियाँ हैं यारू, सुनकोसी, तामूर कोसी, इंद्रावती, लीखू, दूध कोसी, भोट कोसी एवं तांबा कोसी आदि। नेक्स्ट है बेतवा या बेत्रवती। इसका उद्गम होता है मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में कुमारा गांव के समीप विंध्याचल पर्वत। इस इस मिलती है, संगम होता है इसका हमीरपुर के समीप यमुना नदी में। इसकी लंबाई है 480 किलोमीटर। ऊपरी मार्ग में कई झरनों का निर्माण करती है। सोन नदी अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है और पटना के समीप गंगा में मिल जाती है। इसकी लंबाई है 780 किलोमीटर। नर्मदा के समीप उद्गम होता है इसका। और ब्रह्मपुत्र तिब्बत में शाम्पू तथा अरुणाचल प्रदेश में दिहांग नाम से जाने जाते हैं। इसका उद्गम होता है तिब्बत में मानसरोवर झील से 80 किलोमीटर की दूरी पर स्थित चेमयुंगडुंग हिमानी समुद्र से लगभग इक्यावन सौ पचास मीटर। इसका संगम है बंगाल की खाड़ी। इसकी लंबाई है उनतीस सौ किलोमीटर, भारत में 916 किलोमीटर है। प्रमुख सहायक नदियाँ इसकी देबांग, लोहित, कामेंग, सुबनसिरी, मानस, पुधीमारी, पुथीमारी, धनसिटी, पगलडिया, तीस्ता जो कि बांग्लादेश में। और नर्मदा नर्मदा विंध्य व सतपुड़ा पर्वत के मध्य में, पर्वत श्रृंखला के मध्य में होकर बहती है। उद्गम इसका विंध्याचल पर्वत श्रेणियों में स्थित अमरकंटक नामक स्थान, ऊंचाई समुद्र तल से लगभग एक हज़ार सत्तावन मीटर और संगम इसका होता है खंभात की खाड़ी। लंबाई इसका तेरह सौ बारह किलोमीटर है। जबलपुर में भेड़ाघाट के समीप कपिलधारा धुआंधार जलप्रपात का निर्माण डेल्टा के बजाय यशुरी बनाती है। यह विभ्रंश घाटी रिफ्ट वैली से होकर बहती है।
अगला है ताप्ती नदी। यह इसका उद्गम जो है बैतूल ज़िले मध्य प्रदेश की मुल्ताई मुलताप्ती नगर के पास 722 मीटर की ऊंचाई से और इसका संगम सूरत के निकट खंबात की खाड़ी में। इसकी लंबाई है 724 किलोमीटर। डेल्टा के बजाय यशुरी बनाती है। पूर्णा प्रमुख सहायक नदी है। महानदी, इसका उद्गम छत्तीसगढ़ के रायपुर ज़िले में सिहवा के समीप और इसका संगम होता है बंगाल की खाड़ी में कटक के समीप। इसकी लंबाई आठ सौ इक्यावन किलोमीटर और ब्राह्मणी तथा वैतरणी इसकी सहायक नदियाँ हैं। किसकी? महानदी की। नेक्स्ट चलते हैं शिप्रा। इंदौर ज़िले की काकोरी बर्डी नामक स्थान पर निकलती है और चंबल नदी में मिलती है। इसकी लंबाई है 560 किलोमीटर। इसके किनारे उज्जैन का विख्यात महाकालेश्वर मंदिर है, जहाँ प्रतिदिन प्रति बारहवें वर्ष कुंभ मेला लगता है। माही, धार जिला मध्य प्रदेश के अमझोरा में मेहद झील। और ये जो है संगम होता है इसका खंभात की खाड़ी में। लंबाई है पाँच सौ पचासी किलोमीटर। इस पर बजाज सागर बाँध बांसवाड़ा बनाया गया है। कर्क रेखा को दो बार काटती है माही नदी, ध्यान रखना। नेक्स्ट चलते हैं लूनी। अजमेर ज़िले में स्थित नाग पहाड़, पहाड़ी लूनी नदी अजमेर ज़िले में स्थित नाग पहाड़ परावली, अरावली पर्वत या पुष्कर के समीप दो धाराओं सरस्वती और सागरमती के रूप में उत्पन्न होती है, जो गोविंदगढ़ के निकट आपस में मिल जाती है और एक कच्छ के रन में ये गायब होती है। इसकी लंबाई 320 किलोमीटर या, या भारत की एकमात्र अंतर्वाही नदी है, यानी कि ज़मीन पर ही ख़त्म हो जाती है। है जोवाई, सुकरी एवं जोजारी इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ। सोम सोम का उद्गम उदयपुर ज़िले के भीछा मेड़ा नामक स्थान पर। इसका संगम होता है बेड़ेश्वर के समीप माही नदी और विशेषता है इसका जोखम गोमती तथा सारनी इसकी सहायक नदियाँ हैं। साबरमती इसका उद्गम होता है जय समुद्र झील अरावली पर्वत और इसका जो है संगम होता है खंभात की खाड़ी में। लंबाई तीन सौ इकहत्तर किलोमीटर। बनास नदी अर्थात वन की आशा और इसकी उत्पत्ति होती है खमनौर की पहाड़ी राजसमंद जिला राजस्थान से और ये चंबल में मिल जाती है। 480 किलोमीटर लंबाई है। यह एकमात्र ऐसी नदी है जो संपूर्ण चक्र राजस्थान में ही पूरा करती है। इसकी सहायक नदियाँ बेड़च, कोठारी, मानसी, खारी, मोरेल हैं। बाणगंगा नदी जो कि बैराट की पहाड़ी जयपुर से निकलती है और यमुना में मिलती है। इस पर जमवाड़ा रामगढ़ जम जमवा रामगढ़ के पास बाँध बनाकर जयपुर को पेयजल की आपूर्ति होती है। कृष्णा या महाबलेश्वर के समीप पश्चिमी घाट पहाड़ से समुद्र तट से लगभग तेरह सौ सैंतीस मीटर से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में जाके गिरती है कृष्णा, ठीक है। चौदह सौ एक किलोमीटर इसकी लंबाई है। इसकी सहायक नदियाँ हैं भीमा, तुंगभद्रा, मूसी, अमरावती, कोयना, पंचगंगा, दूधगंगा, घाट प्रभा, माल प्रभा आदि, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं गोदावरी नदी। यह नासिक जिले महाराष्ट्र के त्रिभंग गांव की एक पहाड़ी से निकलती है। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंब बड़ी व लंबी नदी है। और संगम मुहाना ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है और इसकी लंबाई है चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर। इसे वृद्ध गंगा या दक्षिण गंगा की दक्षिण गंगा भी कहा जाता है। गोदावरी की प्रमुख सहायक नदियां हैं पेन गंगा, इंद्रावती, प्राणहिता, मंजीरा, सबरी, पूर्णा, वैनगंगा, प्रवदा एवं वर्धा। कावेरी कर्नाटक के कुर्ग जिले में स्थित ब्रह्मगिरी पहाड़ी से निकलती है, जो कि समुद्र तल से लगभग तेरह सौ इकतालीस मीटर ऊंचाई पर है और ये संगम में बंगाल की खाड़ी में इसका संगम होता है और इसकी लंबाई है लगभग 800 किलोमीटर। इसे दक्षिण भारत इसे दक्षिण भारत की गंगा के रूप में जाना जाता है। शिव समुद्रम जलप्रपात तथा श्रीरंगम एवं शिव समुद्रम द्वीपों की उपस्थिति इसका महत्व बढ़ा देती है। इसकी सहायक नदी है बाएं बाएं से इसकी सहायक नदियाँ शायद सॉरी इसका बाएं हेमवती, सिम सिमसा, अर्कावती, बाएं सॉरी बाएं से मिलती हैं हेमावती, सिमसा, अर्कावती और दाएं से मिलती हैं कावेरी, भवानी, नोयल, अमरावती, ठीक है। नेक्स्ट है तुंगभद्रा। कर्नाटक में पश्चिमी घाट पहाड़ की गंगा मूल चोटी से तुंगा तथा समीप में ही कढू कढूर से भद्रा नदी का उद्गम होता है होता है। यह कृष्णा नदी में मिल जाती है और इसकी लंबाई है तीन सौ इकतीस किलोमीटर। इसकी सहायक नदियां हैं कुमुदवती, वर्धा, मगारी तथा हिंद। पेन्नार या नंदीदुर्ग श्रेणी की चन्ना केसाबा पहाड़ी कर्नाटक से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में जाती है। पाँच सौ संतानवे किलोमीटर इसकी जो है लंबाई है। इसकी सहायक नदियां हैं पापहनी एवं चित्रावती। दक्षिणी टोंस कैमूर पहाड़ियों में स्थित तमसा कुंड जलाशय से निकलती है और सिरसा के समय गंगा नदी में मिल जाती है, ठीक है। दो सौ पैंसठ किलोमीटर की लंबाई है। इस पर बिहार प्रपात स्थित है। पेरियार पेरियार झील से निकलती है। यह नदी केरल में प्रवाहित होती है। उमियम उमियम झील मेघालय से निकलती है, ठीक है। और यह एक छोटी नदी है।
उमियम हो गया। हुगली यह गंगा की एक शाखा है जो धुलिया पश्चिम बंगाल के दक्षिण गंगा से अलग होती है और पश्चिम बंगाल की खाड़ी में जाके मिलती है। इसकी प्रमुख सहायक नदी जुगाली है, जलांगी है। यह भारत में सबसे ऊँची ज्वारीय ज्वारभित्त वाली नदी है। इसका नदी मुख भारत की नदियों में सबसे बड़ा। वैगई कंडन मणिकन्नूर पश्चिमी घाट में मदुरई के समीप तमिलनाडु से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में मिलती है। दो सौ अट्ठासी किलोमीटर इसकी लंबाई है। इसकी सहायक नदियां हैं कुसुम, वर्षानाड, सरिलियार, तेवियार, बाराह एवं मंगलार। पंचनद नाम पंजाब की पांच प्रमुख नदियों सतलुज, ब्यास, रावी, चिनाब, झेलम को दिया गया है। आगे बढ़ते हैं उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में उनतालीस सौ मीटर की ऊंचाई पर गोमुख के निकट गंगोत्री हिमानी गंगा का उद्गम स्रोत है। यहाँ इसे भागीरथी कहते हैं। यह गंगा की मुख्य धारा है। अमर सॉरी सॉरी अलकनंदा का उद्गम स्रोत बद्रीनाथ के ऊपर सतोपथ हिमानी अलकापुरी हिमनद में है। अलकनंदा धौली और विष्णु गंगा धाराओं से मिलकर बनती हैं, जो जोशीमठ या विष्णु प्रयाग में मिलती हैं। अलकनंदा की एक अन्य सहायक नदी पिंडार है, जो इससे कर्णप्रयाग में मिलती है। अलकनंदा में महासीर नाम की मछली होती है। इसका निवास नदी निचले हिस्से में होता है। इसका निवास नदी के निचले हिस्से में होता है, किंतु अंडा देने के लिए ये ऊपर आ जाती है। अलकनंदा यो महान मंदाकिनी यह काली गंगा के संगम पर रुद्रप्रयाग है। ठीक है, गंगा नदी के गंगा नदी का नाम गंगा देवप्रयाग के बाद पड़ता है, जहां अलकनंदा एवं भागीरथी आपस में मिलती हैं। गंगा हरिद्वार के निकट मैदानी भागों में प्रवेश करती है। यहाँ से पहले दक्षिण की ओर, फिर दक्षिण पूर्व की ओर, फिर पूर्व की ओर बहती है। ठीक है, आगे कुछ नाम देखते हैं, जैसे विष्णु प्रयाग जो है वहाँ धौली गंगा विष्णु गंगा का संगम है। कर्ण प्रयाग में अल, अलकनंदा एवं पिंडार का संगम है और रुद्रप्रयाग में अलकनंदा मंदाकिनी का और देवप्रयाग में अलकनंदा और भागीरथी का। ठीक है, तो ये याद रखना वेरी इंपॉर्टेंट। गंगा नदी बांग्लादेश में पद्मा के नाम से बहती है। ब्रह्मपुत्रा नदी बांग्लादेश में जमुना के नाम से बहती है और पाबना के पूर्व गोलुंडो घाट के पास पद्मा से मिलती है और इसकी सम्मिलित धारा को पद्मा कहते हैं। आगे बहती हुई जब यह नदी चांदपुर के उत्तर पहुंचती है तो मेघना इससे आकर मिलती है, तब यह मेघना के नाम से बहती हुई कई जल वितरिकाओं में बढ़ती हुई समुद्र में मिल जाती है। मेघना की सहायक बराक उद्गम पहाड़ी की माउंट जानपो पहाड़ी है।
ब्रह्मपुत्र नदी, यारलुंग जांगपो नदी चेमयुंगडुंग हिमानी से निकलती है। यह हिमानी मानसरोवर झील के दक्षिण पूर्व में लगभग 80 किलोमीटर की दूरी पर है। तिब्बत में इसे सांगपो, अरुणाचल प्रदेश में दिहांग एवं असम में ब्रह्मपुत्र कहते हैं। अरुणाचल प्रदेश में सदिया कस्बे के पश्चिम में यह नदी भारत में प्रवेश करती है। यह एक पूर्ववर्ती नदी है। इसके बाएँ तट की प्रमुख सहायक नदियाँ बूढ़ी दिहांग, धनसिरी, दक्षिण युवा कलंग, जबकि दाएँ तट पर मिलने वाली प्रमुख सहायक नदियाँ सुबनसिरी, कामेंग, मानस, संकोश। सुबनसिरी का उद्गम तिब्बत में है और यह भी एक पूर्ववर्ती नदी है। ब्रह्मपुत्र नदी फिर बांग्लादेश में गोलपारा के पास प्रवेश करती है और फिर दक्षिण की ओर बहती है। बांग्लादेश में तीस्ता नदी इसके दाहिने तट पर दाहिने तट पर मिलती है और इसके बाद यह जमुना कहलाती है। अंत में यह नदी पद्मा के साथ मिलकर गंगा सॉरी मिलकर बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। चंबल राजस्थान की एकमात्र ऐसी नदी है जो साल भर बहती है। यह चौरासीगढ़ चित्तौड़ के पास राजस्थान में प्रवेश करती है। इस नदी पर भैंस रोडगढ़ चित्तौड़ के पास प्रख्यात चुलिया जलप्रपात है। सिंधु नदी सिंधु नदी भारत में लद्दाख के लेह ज़िले में होकर बहती है। भारत व पाकिस्तान सिंधु नदी जल समझौता संधि 1960 के अनुसार भारत इस नदी प्रक्रम यानी सिंधु नदी एवं उसके सहायक नदी झेलम एवं चेनाब के संपूर्ण जल का केवल 20 परसेंट जल उपयोग कर सकता है। नोट, हरियाणा और दिल्ली राज्य अम्बाला के आसपास की भूमि सिंधु और गंगा नदी तंत्रों के बीच जल विभाजक का कार्य करती हैं, क्योंकि इस, इसके पूर्व की नदियाँ बंगाल की खाड़ी में एवं पश्चिम की नदियाँ अरब सागर में गिरती हैं। अम्बाला में, अम्बाला से सुंदरबन तक मैदान लगभग 1800 किलोमीटर फैला हुआ है, लेकिन उसके ढाल में गिरावट मुश्किल से लगभग 300 मीटर का है। आगे बढ़ते हैं। रायगढ़ एवं रत्नागिरी के बीच सावित्री नदी बहती है, जो इन दोनों स्थलों की सीमा रेखा का निर्धारण करती है। वंशधारा नदी उड़ीसा के कालाहांडी ज़िले से निकलती है, जो गोदावरी एवं रिसकुल्या नदी के बीच में बहते हुए बंगाल की खाड़ी में गिरती है। गोदावरी नदी का जल ग्रहण क्षेत्र भारत के सात राज्यों महाराष्ट्र, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक एवं उड़ीसा में विस्तृत है। बराक नदी मणिपुर हिल के माउंट जानपो से निकलती है। यह भारत के असम, मणिपुर, मिजोरम राज्यों से बहते हुए बांग्लादेश में प्रवाहित होती है। बराक नदी की प्रमुख सहायक नदियाँ हैं जिरी, धुलेश्वरी, शिंगला, लोंगड़ तथा सोनाई। बांग्लादेश में इसे सुरमा तथा मेघना के नाम से जाना जाता है। बराक नदी को राष्ट्रीय जलमार्ग छः घोषित किया गया है। इस नदी पर तिहाई मुख बाँध अवस्थित है। प्रायद्वीपीय नदियों का उत्तर से दक्षिण की ओर क्रम।
महानदी, गोदावरी, कृष्णा, पेन्नार, कावेरी एवं वैगई। प्रायद्वीपीय नदियों का लंबाई के अनुसार घटता क्रम गोदावरी, कृष्णा, नर्मदा, महानदी, कावेरी, ताप्ती। 16 सितंबर 2005 को आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा लिए गए महत्वपूर्ण निर्णय के अंतर्गत दक्षिण भारत की दो बड़ी नदियों गोदावरी एवं कृष्णा को जोड़ने का कार्य किया गया। इसके अंतर्गत परीक्षण के तौर पर आंध्र प्रदेश के गोदावरी जिले इब्राहिमपट्टनम नामक स्थान से पहली बार गोदावरी नदी के 600 क्यूसेक पानी को पोलावरम नहर द्वारा विजयवाड़ा जिले में कृष्णा नदी तक पहुँचाया गया है। यह पोलावरम विजयवाड़ा लिंक परियोजना आंध्र प्रदेश के कृष्णा व गुंटूर जिले में पानी की कमी का सामना कर रहे किसानों के लिए लाभकारी मानी जा रही है। गोवा में दो महत्वपूर्ण नदियाँ हैं, मांडवी एवं जुआरी। मांडवी नदी कर्नाटक में पश्चिमी घाट की ढलानों से उत्पन्न होती है। केरल की सबसे बड़ी नदी भरतपुझा अन्नामलाई पहाड़ियों से निकलती है। इस पोनानी के नाम से, इसे पोनानी के नाम से जाना जाता है। पेरियार केरल की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। केरल की पावा नदी वेम्बनाड झील में गिरती है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है भारत की प्रमुख झीलें। भारत की सबसे बड़ी तटीय झील चिल्का झील उड़ीसा में है, जो खारे पानी की एक लैगून झील है। यहाँ नौसेना का प्रशिक्षण केंद्र भी है। वर्षा ऋतु में चिल्का को दाया और भार्गवी नदी से जल प्राप्त होता है। इस झील की लंबाई पैंसठ किलोमीटर, चौड़ाई आठ से बीस किलोमीटर और गहराई लगभग दो मीटर है। भारत में सबसे अधिक खारे पानी की झील सांभर, सबसे अधिक खारे पानी की झील सांभर झील, क्षेत्रफल 230 किलोमीटर राजस्थान में है। भारत में सबसे बड़ी मीठे पानी की झील वुलर झील जम्मू कश्मीर में है। इस पर तुलबुल परियोजना है। भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील गोविंद वल्लभ पंत सागर है, जो रिहंद नदी पर बनाया गया है। पहाड़ियों से घिरे अभिकेंद्री अफवाह वाले विस्तृत समतल गर्त को बालसन कहते हैं। ऊँट कडाल पुल डल झील के बीच में स्थित है और इसका अधिकांश भाग निशान बाग से दिखाई पड़ता है। डल झील को श्रीनगर के आभूषण के नाम से भी जाना जाता है। नोट: भारतीय राष्ट्रीय कला एवं सांस्कृतिक धरोहर ट्रस्ट ने जर्मनी की सहायता से सातवीं शताब्दी के ऊँट कुडाल पुल को पुनरुद्धार करने का फैसला किया। आगे कुछ झील देखते हैं और उसके स्टेट। डल, उलर, वैरी नाग, मानस, शेषनाग, अनंतनाग, नागिन, ये सब झीलें जम्मू कश्मीर में हैं। अगला देखो उत्तराखंड की झीलें। सात ताल, नैनीताल, राकस ताल, माला ताल, देवताल, नौकुचिया ताल, खुरपा ताल, ये सब उत्तराखंड की झीलें हैं। सांभर झील ये राजस्थान की। कलिवेली तमिलनाडु। खेचे ओप लटी ये सिक्किम की है।
और राजस्थान की कुछ और झील जैसे राजसमंद, पिछौला, लुनकर लुनकरनसर लुनकर नसर झील, जयसमंद, फतेह सागर, डीडवाना, ये सब राजस्थान में। और लोकटक झील मणिपुर, पुलीकट झील ये तमिलनाडु आंध्र प्रदेश बॉर्डर पे है। हुसैन सागर झील तेलंगाना, कोलेरू आंध्र प्रदेश, चिल्का उड़ीसा, लोनार महाराष्ट्र, वेम्बनाड केरल, अष्टामुडी केरल, पेरियार केरल, खज्जियार हिमाचल प्रदेश। चौरस सतह तथा अनप्रवाहित द्रोणी वाली अल्पकालिक छोटी झीलों को प्लाया कहते हैं। इसमें वर्षा का पानी जमा होता है, परंतु जल्दी ही भाप बनकर उड़ जाता है। अधिक नमक वाली प्लाया को सैलिनास कहते हैं। प्लाया को अरब रेगिस्तान में खबारी तथा ममलाहा तथा सहारा में सिट कहते हैं। सांभर एवं डिडवाना थार मरुस्थल के पूर्वी सिरे पर खारे पानी की झील है। सांभर झील बालसन का, डिडवाना झील पलाया का उदाहरण है। भारत में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील चोलामू झील सिक्किम में तीस्ता नदी का उद्गम यहीं से होता है। महाराष्ट्र के बुलढाणा जिले में स्थित लोनार झील ज्वालामुखी उद्गार से बनी झील है। यह एक क्रेटर झील है। उकाई गुजरात ताप्ती नदी पर स्थित मानव निर्मित झील है। राणा प्रताप सागर व जवाहर सागर राजस्थान एवं गांधी सागर मध्य प्रदेश चंबल नदी पर स्थित है। नागार्जुन सागर नालगोंडा जिला तेलंगाना तथा गुंटूर जिला आंध्र प्रदेश कृष्णा नदी पर निजाम सागर, मंजरा नदी पर व तुंगभद्रा कर्नाटक तुंगभद्रा नदी पर मानव निर्मित झील है। लोकटक झील मणिपुर पूर्वोत्तर भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है। इस झील में केबुल लामजो नामक तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क है। हुसैन सागर झील हैदराबाद और सिकंदरा के मध्य स्थित है। पश्चिमी तट पर स्थित वेम्बनाड झील केरल एवं एक लैगून झील है। इसी झील में वेलिंगटन द्वीप है, जहाँ पर राष्ट्रीय नौकायन प्रतियोगिता होती है। भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच फोर्टी सेवन ये वेलिंगटन द्वीप पर ही है। पूर्वी तट पर स्थित पुलिकट झील भारत की दूसरी सबसे बड़ी लैगून झील है। इसका चौरासी प्रतिशत भाग आंध्र प्रदेश में एवं सोलह प्रतिशत भाग तमिलनाडु में पड़ता है। बैरियर टापू जिसका नाम हर श्रीहरिकोटा है, इसे बंगाल की खाड़ी से अलग करता है। श्रीहरिकोटा द्वीप पर सतीश धवन उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र है। पुलिकट झील के जल का मुख्य स्रोत अरानी, कालंजी एवं स्वर्णमुखी नदियाँ हैं।
बकिंघम नहर पुलिकट झील के पश्चिमी हिस्से में है। पुलिकट झील के आंध्र प्रदेश नालोर जिला वाले हिस्से में उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में एवं तमिलनाडु तिरुवल्लूर जिला वाले हिस्से में 1980 में एक पक्षी अभयारण्य स्थापित किया गया। एशिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की गोखुर झील कांवर झील बिहार है, जो बूढ़ी गंडक नदी के घुमावदार होने का कारण बनी थी। भारत के प्रमुख जलप्रपात। कुचिकुल जलप्रपात भारत में सबसे ऊँचा जलप्रपात है। यह कर्नाटक में बराही नदी पर स्थित है। दूसरे एवं तीसरे स्थान पर बरेही पानी बुध बुधौलंगा नदी उड़ीसा एवं नोहकालिकई मेघालय में है। कावेरी नदी पर तमिलनाडु में होगेल, होगेन, होगेनक्कल जलप्रपात तथा कर्नाटक राज्य में भारचुक्की और मालमुरी जलप्रपात अवस्थित है। चित्रकूट जलप्रपात भारत का सबसे चौड़ा जलप्रपात है। घोड़े के पैरों की आकृति के समान होने के कारण इसे भारत का नियाग्रा जलप्रपात कहते हैं। एलिफेंट जलप्रपात मेघालय में है। सहस्त्रधारा नाम से जलप्रपात उत्तराखंड और मध्य प्रदेश दोनों राज्यों में है। कुचिकुल, अब देखते हैं प्रमुख जलप्रपात और उसकी नदियाँ। कुचिकुल बराही नदी पर है, कर्नाटक में है, 455 मीटर इसकी ऊंचाई है। बरेही पानी ये बुधौलंगा नदी उड़ीसा में है, तीन सौ निन्यानवे मीटर। नोह काली कई वर्षा जल से मेघालय में है, नदी का नाम है वर्षा जल, एवं मेघालय में है और 350 मीटर। दूध सागर मांडवी नदी गोवा 310 मीटर। जोग या गरसोप्पा शरावती नदी कर्नाटक 255 मीटर। यन्ना नर्मदा नदी मध्य प्रदेश एक सौ तिरासी मीटर। शिव समुद्रम कावेरी कर्नाटक 90 मीटर। गोकक घाटप्रभा नदी कर्नाटक बावन मीटर। पायकारा नीलगिरी क्षेत्र तमिलनाडु। चुलिया चंबल राजस्थान 18 मीटर। पुनसा चंबल राजस्थान। बिहार टोंस नदी राजस्थान। धुआंधार नर्मदा मध्य प्रदेश। हुंडरू स्वर्णरेखा नदी झारखंड। चित्रकूट इंद्रावती नदी छत्तीसगढ़। जोग या गरसोप्पा को गांधी सागर जलप्रपात भी कहते हैं। अब अगला नेक्स्ट टॉपिक है भारत की जलवायु। मौसम एवं जलवायु। मौसम वायुमंडल की क्षणिक अवस्था है, जबकि जलवायु का तात्पर्य अपेक्षाकृत लंबे समय की मौसमी दशाओं के औसत से होता है। मौसम जल्दी जल्दी बदलता है, जैसे कि एक दिन में या एक सप्ताह में, परंतु जलवायु में बदलाव पचास अथवा इससे भी अधिक वर्षों में आता है। भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु है। मानसून से अभिप्राय ऐसी जलवायु से है जिसमें ऋतु के अनुसार पवनों की दिशा में उत्क्रमण हो जाता है।
भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक। भारत की जलवायु को नियंत्रित करने वाले कारक को मोटे तौर पर दो वर्गों में बांटा जा सकता है। नंबर एक, स्थिति या उच्च वच उच्चावच संबंधी कारक। नंबर दो, वायुदाब एवं पवन संबंधी कारक। नंबर एक, स्थिति तथा उच्चावच संबंधी कारक। नंबर एक, अक्षांश। कर्क रेखा पूर्व पश्चिम दिशा में देश के मध्य भाग में गुजरती है। इस प्रकार भारत का उत्तरी भाग शीतोष्ण कटिबंधीय में और कर्क रेखा के दक्षिणी दक्षिण में स्थित भाग उष्ण कटिबंधीय में पड़ता है। उष्ण कटिबंधीय भूमध्य रेखा के निकट होने के कारण सारा साल ऊँचे तापमान तथा कम दैनिक और वार्षिक तापांतर का अनुभव करता है। कर्क रेखा से उत्तर में स्थित भाग यानी शीतोष्ण कटिबंधीय भूमध्य रेखा से दूर होने के कारण उच्च दैनिक तथा वार्षिक तापांतर के साथ विषम जलवायु पाई जाती है। नंबर दो, हिमालय पर्वत। यह अपनी सभी विस्तारों के साथ एक प्रभावी जलवायु विभाजक की भूमिका निभाता है। यह ठंडी उत्तरी पवनों से सुरक्षा प्रदान करती है। जमा देने वाली ये ठंडी पवनें उत्तरी ध्रुव रेखा के निकट पैदा होती हैं और मध्य तथा पूर्वी एशिया में आर पार बहती हैं। इसी प्रकार हिमालय पर्वत मानसूनी पवनों को रोककर उपमहाद्वीप में वर्षा करने का कारण बनता है। तीसरा, समुद्र तल से ऊंचाई। ऊंचाई के साथ तापमान घटता है। विरल वायु के कारण पर्वतीय प्रदेश मैदानों की तुलना में अधिक ठंडे होते हैं, जैसे आगरा और दार्जिलिंग एक ही ही अक्षांश पर स्थित होते हैं, किंतु जनवरी में आगरा का तापमान 16 डिग्री सेल्सियस जबकि दार्जिलिंग में यह चार डिग्री सेल्सियस होता है। उच्चावच। भारत का भौतिक स्वरूप अथवा उच्चावच तापमान, वायुदाब, पवनों की गति एवं दिशा तथा ढाल की मात्रा और वितरण को प्रभावित करता है। जैसे जून एवं जुलाई के बीच पश्चिमी घाट तथा असम के पवनाभिमुख ढाल अधिक वर्षा करते हैं, जबकि इसी दौरान पश्चिमी घाट के साथ लगा दक्षिणी पठार पवनाभिमुख स्थिति होने के कारण कम वर्षा प्राप्त करता है। नंबर दो, वायुदाब एवं पवनों से जुड़े कारक। भारत की स्थानीय जलवायु में पाई जाने वाली विविधता को निम्न तीन कारकों की क्रियाविधि को जानना आवश्यक है। नंबर एक, वायुदाब एवं पवनों का धरातल पर वितरण। नंबर दो, वायुमंडलीय मौसम को नियंत्रित करने वाले कारकों एवं विभिन्न वायु संहतियों एवं जेट प्रवाहों के अंतर प्रवाह द्वारा उत्पन्न ऊपरी वायु संचरण। और तीसरा, शीतकाल में पश्चिमी विक्षोभों तथा दक्षिण पश्चिमी मानसून काल में उष्णकटिबंधीय अवदाबों के भारत में अंतर्वहन के कारण उत्पन्न वर्षा के अनुकूल दशाएँ। उपर्युक्त तीन कारकों का प्रभाव शीत एवं ग्रीष्म ऋतु में अलग अलग होता है। शीत ऋतु में प्रभाव।
नंबर एक, धरातलीय वायुदाब तथा पवनें। शीत ऋतु में भारत का मौसम मध्य एवं पश्चिमी एशिया में वायुदाब के वितरण में प्रभावित होता है। इस समय हिमालय के उत्तर में तिब्बत पर उच्च वायुदाब केंद्र स्थापित हो जाता है। इस उच्च वायुदाब केंद्र के दक्षिण में भारतीय उपमहाद्वीप की ओर से निम्न स्तर पर धरातल के साथ साथ पवनों का प्रवाह प्रारंभ हो जाता है। मध्य एशिया के उच्च वायुदाब केंद्र से बाहर की ओर चलने वाली धरातलीय पवनें भारत में शुष्क महाद्वीपीय पवनों के रूप में पहुँचती हैं। ये महाद्वीपीय पवनें उत्तर पश्चिमी भारत में व्यापारिक पवनों के संपर्क में आती हैं, लेकिन ये संपर्क क्षेत्र की स्थिति अस्थायी नहीं होती। कई बार तो इसकी स्थिति खिसक कर पूर्व में मध्य गंगा घाटी के ऊपर पहुँच जाती है। परिणाम स्वरूप मध्य गंगा घाटी तक संपूर्ण उत्तर पश्चिम तथा उत्तर भारत इन शुष्क उत्तर पश्चिमी पवनों के प्रभाव में आ जाता है। नंबर दो, जेट प्रवाह और ऊपरी वायु परिसंचरण। ऊपरी वायु परिसंचरण के निर्माण में पृथ्वी के धरातल के निकट वायुमंडलीय दाब की भिन्नताओं की कोई भूमिका नहीं होती। नौ से तेरह किलोमीटर की ऊंचाई पर समस्त मध्य एवं पश्चिमी एशिया पश्चिम से पूर्व बहने वाली पछुआ पवनों के प्रभाव प्रभाव ही प्रभावाधीन होता है। ये पवनें तिब्बत के तिब्बत के पठार के समानांतर हिमालय के उत्तर में एशिया महाद्वीप पर चलती हैं। इन्हें जेट प्रवाह कहा जाता है। तिब्बत उच्च भूमि इन जेट प्रवाहों के मार्ग के अवरोध का काम करती हैं, जिसके परिणाम स्वरूप जेट प्रवाह दो भागों में विभक्त हो जाता है, बढ़ जाता है। इसकी एक शाखा तिब्बत के पठार के उत्तर में बहती है। जेट प्रवाह की दक्षिणी शाखा हिमालय के दक्षिण पूर्व की ओर बहती है। इस दक्षिणी शाखा की औसत स्थिति फरवरी से लगभग 25 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा के ऊपर होता है तथा इसका दाब स्तर 200 से 300 मिलीबार होता है। जेट प्रवाह की यही दक्षिणी शाखा भारत में जाड़े के मौसम पर महत्वपूर्ण प्रभाव डालती है। पश्चिमी चक्रवातीय विक्षोभ तथा उष्णकटिबंधीय चक्रवात। पश्चिमी विक्षोभ जो भारतीय उपमहाद्वीप में जाड़े के मौसम में पश्चिम तथा उत्तर पश्चिम में प्रवेश करती हैं, भूमध्य सागर पर उत्पन्न होते हैं। भारत में इनका प्रवेश पश्चिमी जेट प्रवाह द्वारा होता है। शीतकाल में रात्रि के तापमान में वृद्धि द्वारा विक्षोभों के आने पर पूर्व संकेत माना जाता है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात बंगाल की शाखा तथा हिंद महासागर में उत्पन्न होते हैं। इन उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से तेज गति की हवाएँ चलती हैं और भारी बारिश होती है। ये चक्रवात तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के तटीय भागों पर टकराते हैं। ये चक्रवात अत्यंत विनाशकारी होते हैं।
अगला है ग्रीष्म ऋतु पर प्रभाव। नंबर एक, धरातलीय वायुदाब तथा पवनें। गर्मी का मौसम शुरू होने पर जब सूर्य उत्तरायण की स्थिति में होता है, उपमहाद्वीप के निम्न तथा उच्च दोनों ही स्तर पर वायु परिसंचरण में उत्क्रमण हो जाता है। जुलाई के मध्य तक धरातल के निकट निम्न वायुदाब पेटी, जिसे अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण आईटीसीजेड कहा जाता है, उत्तर की ओर खिसक कर हिमालय के लगभग समानांतर 20 से 25 उत्तरी अक्षांश पर स्थित हो जाती है। आईटीसीजेड निम्न वायुदाब का क्षेत्र होने के कारण विभिन्न दिशाओं में पवनों की अपनी ओर आकर्षित करती है। दक्षिणी गोलार्ध में उष्णकटिबंधीय सामूहिक वायु संहित विषुवत वृत्त को पार करके सामान्यतः दक्षिण पश्चिम दिशा में इसी कम दाब वाली पेटी की ओर अग्रसित होती है। यही आर्द्र वायु धारा दक्षिण पश्चिम मानसून कहलाती है। नंबर दो, जेट प्रवाह एवं ऊपरी वायु परिसंचरण। जून में प्रायद्वीप के दक्षिणी भाग पर पूर्वी जेट प्रवाह 90 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता है। यह जेट प्रवाह अगस्त में 15 डिग्री उत्तर अक्षांश पर तथा सितंबर में 22 डिग्री उत्तर अक्षांश पर स्थित हो जाता है। ऊपरी वायुमंडल में पूर्वी जेट प्रवाह सामान्यतः 30 डिग्री उत्तर अक्षांश से परे नहीं जाता। तीसरा, पूर्वी जेट प्रवाह तथा उष्णकटिबंधीय चक्रवात। पूर्वी जेट प्रवाह उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को भारत में लाया जाता है। ये चक्रवात भारतीय उपमहाद्वीप में वर्षा के वितरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इन चक्रवातों के मार्ग भारत में सर्वाधिक वर्षा वाले भाग हैं। इन चक्रवातों की बारंबारता, दिशा, गहनता एवं प्रवाह एक लंबे दौड़ में भारत का ग्रीष्मकालीन मानसूनी वर्षा के प्रतिरूप निर्धारण पर पड़ता है। मानसूनी पवनों द्वारा समय समय पर अपनी दिशा पूर्णतः बदल लेने के कारण भारत में निम्न चार ऋतु चक्रवत पाई जाती हैं। नंबर एक, शीत ऋतु पंद्रह दिसंबर से लेकर पंद्रह मार्च, ग्रीष्म ऋतु सोलह मार्च से लेकर पंद्रह जून, वर्षा ऋतु सोलह जून से लेकर पंद्रह सितंबर तक, शरद ऋतु सोलह सितंबर से लेकर चौदह दिसंबर। ये नोट, ये तिथियाँ एक सामान्य सीमा रेखा को तय करती है। मानसून पवनों के आगमन एवं प्रत्यावर्तन में होने वाली विलंब इनको पर्याप्त रूप से प्रभावित करता है। उत्तरी भारत के मैदानी भागों में शीत ऋतु में वर्षा पूर्वी विक्षोभ या जेट स्ट्रीम के कारण होती है। राजस्थान में इस वर्षा को माबट कहते हैं। अब I T C Z के बारे में देखते हैं। अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन। विषुवत वृत्त पर स्थित अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र एक निम्न वायुदाब वाला क्षेत्र है। इस क्षेत्र में व्यापारिक पवनें मिलती हैं, अतः इस क्षेत्र में वायु ऊपर उठने लगती है। जुलाई के महीने में I T C Z twenty से ट्वेंटी फाइव उत्तर अक्षांशों के आसपास गंगा नदी में स्थित हो जाता है। इसे कभी कभी मानसूनी गर्त भी कहते हैं। यह मानसूनी गर्त उत्तर एवं उत्तर पश्चिमी भारत पर तापीय निम्न वायुदाब के विकास को प्रोत्साहित करता है। I T C Z के उत्तर की ओर खिसकने के कारण दक्षिणी गोलार्ध के व्यापारिक पवनें चालीस और साठ पूर्वी देशांतर के बीच विषुवत वृत्त को पार करती है। कोरियोलिस बल के प्रभाव में प्रभाव से विषुवत वृत्त को पार करने वाली इन व्यापारिक पवनों की दिशा दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर हो जाती है। यही दक्षिण मानसून है। शीत ऋतु में I T C Z दक्षिण की ओर खिसक जाती है। इसी के अनुसार पवनों की दिशा दक्षिण पश्चिम में बदलकर उत्तर पूर्व हो जाती है। यही उत्तर पूर्व मानसून है। ग्रीष्म ऋतु में असम एवं पश्चिम बंगाल राज्यों में तीव्र आर्द्र हवाएँ चलने लगती हैं, जिनसे गरज के साथ वर्षा हो जाती है। इन हवाओं को पूर्वी भारत में नॉर्वेस्टर एवं बंगाल में काल वैशाखी के नाम से भी जाना जाता है। कर्नाटक में इसे चेरी ब्लाजम एवं काफ़ी वर्षा कहा जाता है, जो काफ़ी की कृषि के लिए लाभदायक होता है। आम की फ़सल के लिए लाभदायक होने के कारण इसे दक्षिण भारत केरल में आम्र वर्षा, मैंगो शावर कहते हैं। उत्तर पश्चिमी भारत के शुष्क भागों में ग्रीष्म ऋतु में चलने वाली गर्म एवं शुष्क हवाओं को लू कहा जाता है। वर्षा ऋतु में उत्तर पश्चिमी भारत तथा पाकिस्तान में उष्ण दाब का क्षेत्र बन जाता है, जिसे मानसून गर्त कहते हैं। इसी समय उत्तरी अंतः उष्णकटिबंधीय यानी कि एन I T C उत्तर की ओर खिसकने लगती है, जिसके परिणाम स्वरूप विषुवतीय विषुवत रेखीय पछुआ पवन एवं दक्षिणी गोलार्ध की दक्षिणी पूर्वी वाणिज्यिक पवन विषुवत रेखा को पार करके फेरेल के नियम के अनुसरण करते हुए भारत में प्रवाहित होने लगती हैं, जिसे दक्षिण पश्चिम मानसून के नाम से जाना जाता है। भारत की अधिकांश वर्षा लगभग अस्सी परसेंट इसी मानसून से होता है। भारत की प्रायद्वीपीय आकृति के कारण दक्षिण पश्चिम मानसून दो शाखाओं में विभाजित हो जाता है। नंबर एक, अरब सागर की शाखा तथा दूसरी बंगाल खाड़ी की शाखा। अरब सागर से उत्पन्न होने वाली मानसून पवन तीन शाखाओं में बांटा जाता है। अरब सागर की एक शाखा का मानसून सबसे पहले भारत के केरल राज्य में जून के प्रथम सप्ताह में आता है। यहाँ यह पश्चिमी घाट पर्वत से टकरा कर केरल के तटों में वर्षा करती है। इसे मानसून प्रस्फोट यानी कि मानसून बस्ट कहा जाता है। अरब सागर से उठने वाली मानसून की दूसरी शाखा मुंबई के उत्तर में नर्मदा नर्मदा और तापी नदियों की घाटियों से होकर मध्य भारत में दूर तक वर्षा करती है। छोटा नागपुर पठार में इस शाखा से पंद्रह सेंटीमीटर वर्षा होती है। यहाँ यह गंगा के मैदानी भागों में प्रवेश कर जाती है और बंगाल की खाड़ी में, बंगाल की खाड़ी से आने वाली मानसून की शाखा से मिल जाती है। अरब सागर मानसून की तीसरी शाखा सौराष्ट्र प्रायद्वीपीय और कच्छों से टकराती है। वहाँ से यह अरावली के साथ साथ पश्चिमी राजस्थान को लांघती है और बहुत ही कम वर्षा करती है, क्योंकि अरावली पर्वत इन मानसूनी हवाओं के समानांतर पड़ती है। पंजाब और हरियाणा में भी यह बंगाल की खाड़ी से आने वाली मानसून की शाखा से मिल जाती है। ये दोनों शाखाएँ एक दूसरे के सहारे प्रबलित होकर पश्चिमी हिमालय की विशेष रूप से धर्मशाला में वर्षा करती हैं। गारो खासी एवं जयंतिया पहाड़ियों पर बंगाल की खाड़ी से आने वाली हवाएँ दक्षिण पश्चिम मानसून की शाखा अधिक वर्षा लाती है, जिसके कारण यहाँ स्थित मासिनराम मेघालय विश्व में सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला स्थान है, लगभग 1141 सेंटीमीटर। मानसून की अरब शाखा तुलनात्मक रूप से अधिक शक्तिशाली होता है। दक्षिण पश्चिम मानसून द्वारा लाए गए कुल आर्द्रता का पैंसठ परसेंट भाग अरब सागर से और पैंतीस परसेंट बंगाल की खाड़ी से होता है। मौसम के अनुसार वार्षिक वर्षा का वितरण, वर्षा का मौसम और समय अवधि वर्षा। दक्षिण पश्चिम मानसून जून से सितंबर 73 पॉइंट यानी तिहत्तर पॉइंट सात परसेंट वर्षा करती है। परवर्ती मानसून काल अक्टूबर से दिसंबर या तेरह दशमलव तीन परसेंट। पूर्व मानसून काल मार्च से मई दस परसेंट। शीत ऋतु या उत्तर पश्चिम मानसून जनवरी फरवरी में टू पॉइंट सिक्स परसेंट। तमिलनाडु तट वर्षा ऋतु में शुष्क रह जाता है, इसके लिए दो कारण उत्तरदायी हैं। तमिलनाडु तट बंगाल की खाड़ी की मानसून पवनों के समानांतर पड़ता है। दूसरा, दक्षिण पश्चिम मानसून को की अरब सागर शाखा के वृष्टि क्षेत्र में स्थित है। नम आगे देखते हैं मानसून की में विच्छेद। दक्षिण पश्चिम मानसून काल में एक बार कुछ दिनों तक वर्षा होने के बाद एक या दो या कई सप्ताह तक वर्षा न हो तो इसे मानसून विच्छेद कहते हैं। ये विच्छेद विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न कारणों से होते हैं। नंबर एक, उत्तरी भारत में विशाल मैदान में मानसून का विच्छेद उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की संख्या कम हो जाने से और उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र की स्थिति में बदलाव आने से होता है। नंबर दो, पश्चिमी तट पर मानसून विच्छेद तब होता है जब आर्द्र पवनें तट के समानांतर बहने लगती हैं। तीसरा, राजस्थान में मानसून विच्छेद तब होता है जब वायुमंडल के निम्न स्तरों पर तापमान की विलोमता वर्षा करने वाली आर्द्र पवनों को ऊपर उठने से रोक देती है। आगे बढ़ते हैं, मानसून का निवर्तन। मानसून के पीछे हटने या लौट जाने को मानसून के निवर्तन कहा जाता है। सितंबर के आरंभ में उत्तरी पश्चिमी भारत में मानसून को मानसून पीछे हटने लगती है और मध्य अक्टूबर तक दक्षिण पश्चिम भारत को छोड़कर समस्त भारत से निर्वर्तित हो जाती है। लौटते हुए मानसून पवने बंगाल की खाड़ी से जलवाष्प ग्रहण करके उत्तर पूर्वी मानसून का रूप में उत्तर पूर्वी मानसून के रूप में तमिलनाडु कोरोमंडल तट पे झाड़ी के दरों में जनवरी फरवरी के महीने में वर्षा करती है। वर्षा ऋतु को मानसून प्रत्यावर्तन का काल, सॉरी, शरद ऋतु को मानसून प्रत्यावर्तन का काल कहा जाता है। इस इस ऋतु से बंगाल एवं अरब सागर में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति होती है। इस चक्रवात से पूर्वी तटीय क्षेत्रों में मुख्यतः आंध्र प्रदेश एवं उड़ीसा तथा पश्चिमी तटीय क्षेत्र में गुजरात में काफ़ी वर्षा होती है। भारत का जलवायु प्रदेश तापमान एवं वर्षा जलवायु के दो महत्वपूर्ण तत्व हैं, जिन्हें जलवायु वर्गीकृत के सभी पद्धतियों में निर्धारण निर्णायक माना जाता है। तथापि जलवायु के वर्गीकरण एक जटिल प्रक्रिया है। कोपेन ने जलवायु कोपेन कोपेन ने अपने जलवायु वर्गीकरण का आधार तापमान तथा वर्षण के मासिक मानों को रखा है। कोपेन की पद्धति पर आधारित भारत की जलवायु निम्न पाँच प्रकार की होती है। नंबर एक, उष्णकटिबंधीय जलवायु, जहाँ सारा वर्ष औसत मासिक तापमान टेन डिग्री सेल्सियस से अधिक रहता है। दूसरा, शुष्क जलवायु, जहाँ तापमान की तुलना में वर्षण बहुत ही कम होता है। शुष्कता कम होने पर अर्ध शुष्क मरुस्थल यस कहलाता है। शुष्कता अधिक है तो मरुस्थल डब्लू कहलाता है। गर्म जलवायु, जहाँ सबसे ठंडे होने का औसत तापमान अठारह डिग्री सेल्सियस और माइनस तीन डिग्री सेल्सियस के बीच रहता है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं एल नीनो और मानसून, भारतीय मानसून। एल नीनो एक जटिल मौसम तंत्र है जो हर पाँच या दस साल बाद प्रकट होता है। इसके कारण संसार के विभिन्न भागों में सूखा, बाढ़ और मौसम की चरम अवस्थाएँ आती हैं। पूर्वी प्रशांत महासागर में पेरू के तट के निकट उष्ण समुद्रीय धारा के रूप में प्रकट होता है। इससे भारत सहित अनेक स्थानों का मौसम प्रभावित होता है। एल नीनो भूमध्य रेखीय उष्णकटिबंधीय धारा का विस्तार मात्र है जो अस्थायी रूप से ठंडी पेरुवियन अथवा हम्बोल्ट धारा का प्रतिस्थापित हो जाती है। यह धारा पेरू तट के जल का तापमान 10 डिग्री सेल्सियस बढ़ा देती है। इसके निम्नलिखित परिणाम हो सकते हैं, परिणाम होते हैं। नंबर एक, भूमध्य रेखीय वायुमंडलीय परिसंचरण में विकृत। दूसरा, समुद्र जल के वाष्पन में अनियमितता। नंबर तीन, प्लावन की मात्रा, प्लवक की मात्रा में कमी, जिससे समुद्र मछलियों की संख्या घट जाती है। भारत में मानसून की लंबी अवधि के पूर्वानुमानों के लिए एल नीनो का उपयोग होता है। एल नीनो शीतकाल के दौरान भारतीय उपमहाद्वीप में गर्म स्थिति का कारण बनता है और ग्रीष्म काल के दौरान यह शुष्क परिस्थितियों और कम मानसून का कारण बनता है। नोट, एल नीनो का शाब्दिक अर्थ बालक ईशा है, क्योंकि यह धारा दिसंबर के महीने में क्रिसमस के आसपास नजर आती है। पेरू दक्षिणी गोलार्ध में दिसंबर महीने का दिसंबर गर्मी का महीने होता है। हिम जलवायु, चौथा पॉइंट हिम जलवायु। यहाँ जहाँ सबसे गर्म महीने का औसत तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से अधिक और सबसे ठंडे जल महीने का औसत तापमान माइनस तीन डिग्री सेल्सियस से कम रहता है। पांचवा, बर्फीली जलवायु, जहाँ सबसे गर्म महीने का तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से कम रहता है। कोपेन ने जलवायु प्रकारों को व्यक्त करने के लिए वर्ण संकेतों का प्रयोग किया है। इन्होंने अंग्रेजों सॉरी इन्होंने अंग्रेजी के बड़े वर्ण यस को अर्ध मरुस्थल, डब्ल्यू को मरुस्थल के लिए प्रयोग किया गया। इसी प्रकार उप विभागों को व्यक्त करने के लिए अंग्रेजी के छोटे वर्णों का प्रयोग किया गया है, जैसे यफ पर्याप्त वर्षण, यम शुष्क मानसून होते हुए वर, वर्षा वन, डब्ल्यू शुष्क शीत ऋतु, एच शुष्क और गर्म, सी चार महीनों से कम अवधि की औसत तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से अधिक और जी का मान गंगा का मैदान। इस प्रकार भारत को आठ जलवायु प्रदेशों में बांटा जा सकता है। कोपेन की योजना के अनुसार भारत के जलवायु प्रदेश, जलवायु के प्रकार, क्षेत्र। ए एम डब्ल्यू लघु शुष्क ऋतु वाला मानसून प्रकार, क्षेत्र गोवा के पश्चिम में भारत का पश्चिमी तट। ए एस शुष्क ग्रीष्म ऋतु वाला मानसूनी प्रकार, तमिलनाडु का कोरोमंडल तट। ए डब्ल्यू उष्णकटिबंधीय सवाना प्रकार, कर्क वृत्त के दक्षिण में प्रायद्वीपीय पठार का अधिकतम भाग। बी एस एच डब्ल्यू शुष्क अर्ध शुष्क स्टेपी जलवायु, उत्तर पश्चिम गुजरात, पश्चिमी राजस्थान और पंजाब के कुछ स्थान। सी डब्ल्यू जी शुष्क शीत ऋतु वाला मानसून प्रकार, गंगा का मैदान, पूर्वी राजस्थान, उत्तरी मध्य प्रदेश, पूर्वी उत्तर पूर्वी भारत का अधिकतर प्रदेश। डी एफ सी लघु ग्रीष्म तथा ठंडी आर्द्र शीत ऋतु वाला जलवायु प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश। ई ध्रुवीय प्रदेश प्रकार, Jammu Kashmir, Ladakh, Himachal Pradesh, Uttarakhand. Okay, then then second class खत्म होता है। नेक्स्ट मिलते हैं थर्ड में, भारत की मृदा से स्टार्ट करेंगे। Okay, then thank you very much.